नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? कल एक वीडियो आपने देखा होगा हमारा यूट्यूब पर, जिसमें कि मैंने बात की थी कि ट्रांसपोर्टर्स और ड्राइवर्स हड़ताल क्यों कर रहे हैं, और इस वीडियो में बहुत डिटेल में मैंने बात की थी। अगर ये वीडियो आपने नहीं देखा है तो एक बार ज़रूर देख लीजिए। आज मैं वापस से क्यों आया हूं आपको जानकारी दे दूं, क्योंकि वीडियो में बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं। जैसे कुछ लोगों का ये पूछना है कि हिट एंड रन को कहाँ डिफाइन किया गया है। कुछ ये कह रहे हैं कि मैंने बताया है कि हिट एंड रन के लिए पनिशमेंट धारा 106 में है, जबकि वो 104 में है, तो कौन सी धारा में ये पनिशमेंट है। फिर एक न्यूज़ और आज हमने पढ़ी, उस न्यूज़ में हुआ ये कि कलेक्टर साहब जो किसी जगह के हैं, उन्होंने एक ड्राइवर को गिरफ्तार करके बुलवाया और उसे ये कहा था कि तुम अपनी औकात में रहो, तुम्हारी औकात ही क्या है। और उस ड्राइवर ने कहा था कि साहब लड़ाई इसी बात की है कि हम अपनी औकात ही ढूंढ रहे हैं या हमारी कोई औकात ही नहीं है। ये जो बात हुई, मुझे लगा इन सब के बारे में आज इस वीडियो पे बात करनी चाहिए। तो क्या-क्या बातें हम करेंगे समझ लें। पहला तो हम समझेंगे कि हिट एंड रन की डेफिनेशन कहाँ है, ये धारा 104 है या 106 है, कंफ्यूजन कहाँ है, क्या वाकई में कोई जुर्माना है या जुर्माने की रकम है या नहीं है, क्या ये अफवाह है। और उसके साथ ही मैं इस मुद्दे से बात शुरू करना चाह रहा हूं कि कोई देश में कलेक्टर के पद पर है या ड्राइवर है या कोई और काम कर रहा है, ध्यान रखिए वो देश का नागरिक है और भारत में हर नागरिक समान है। हमारे देश में राइट टू इक्वलिटी यानी समता का अधिकार है। तो किसी को कोई पद मिल गया है इस कारण ऐसा नहीं है कि उसकी औकात बहुत बड़ी हो जाती है, या कोई छोटे पद पर है इसका मतलब ये नहीं होता कि उसकी कोई औकात नहीं होती। मुझे बढ़िया दो लाइनें याद आ रही हैं। कहा किसी ने, लाख तूफान आए तो आए, ये मेरा क्या ले जाएंगे। लाख तूफान आए तो आए, ये मेरा क्या ले जाएंगे, मैं तो तब डरता जब ये मेरा हौसला ले जाएंगे। और आप सिर्फ किरदार हैं, अपनी हद पहचानिए। जिस किसी को भी कोई पद दे दिया है काम करने के लिए, तो उस पद पर रहकर वो जनता की सेवा कर रहा है, वो अपने आप को मालिक न समझे। तो कहा है कि आप बस किरदार हैं, अपनी हद पहचानिए, हद से बाहर जो गए तो कहानी से निकाले जाएंगे। तो हम सबको अपनी हद पहचाननी है, हर किसी का सम्मान होना चाहिए, भले ही वो किसी पद पर काम कर रहा हो। आइए विषय पर आते हैं। पहली बात ये थी, क्या हिट एंड रन इस शब्द को कहीं परिभाषित किया गया है? तो आपको जानकारी दे दूं, हिट एंड रन इस शब्द को कहीं परिभाषित नहीं किया गया है। हिट एंड रन का मतलब होता है किसी को टक्कर मारकर भाग जाना। आसान से समझिए, हिट का मतलब है टक्कर मारना और भाग जाना। फिर इसकी परिभाषा या पनिशमेंट की बात कहां आती है और कंफ्यूजन क्यों है, तो ध्यान रखिए हमारे पास में कई तरह के कानून हो गए हैं अब। एक है हमारी आईपीसी, इंडियन पीनल कोड, जिसमें नेग्लिजेंट एंड रैश ड्राइविंग शब्द जो है इसके लिए सेक्शन 279 में पनिशमेंट है। लेकिन एक धारा जो 304 ए निकल कर आती है, इस धारा में जो कहानी है वो है नेग्लिजेंट और रैश एक्ट, ऐसा कोई काम जो उपेक्षापूर्ण या उतावलेपन से किया गया है और उससे किसी की मृत्यु हो गई हो, ये 304 ए में है। ध्यान से समझते चलिएगा इस बात को।
लेकिन यहाँ कहीं भी रैश एंड नेग्लिजेंट ड्राइविंग शब्द नहीं है। साथ ही सजा दो साल की है। मैंने बताया था आपको कि ये ऑफेंस जो है कॉग्निजेबल बेलेबल यानी कि संज्ञेय है और जमानती है। पुलिस थाने से ही जमानत मिल जाती थी। अब प्रॉब्लम कहाँ है? प्रॉब्लम यह है कि हमारे पास तीन तरह की कहानी। पहली कहानी तब की है जबकि बीएनएस यानी भारतीय न्याय संहिता ये पार्लियामेंट में आई ही नहीं थी। उस समय कई तरह की बातें चल रही थी कि हिट एंड रन के लिए अब 10 साल तक की सजा हो जाएगी, 7 लाख रुपए तक का जुर्माना हो जाएगा या 10 लाख रुपए तक का जुर्माना हो जाएगा, ऐसी वाली बातें पहले से चल रही थी। जब पार्लियामेंट में ड्राफ्ट आया जिसका नाम है बीएनएस फर्स्ट, पहली बार जो ड्राफ्ट आया था, उस कानून में 104 नंबर की धारा है जो हिट एंड रन यानी कि उपेक्षापूर्ण वाहन चलाकर किसी को टक्कर मार देने और किसी की मृत्यु कारित करके भाग जाने, causing death and run away, इसके लिए पनिशमेंट का प्रोविजन करती थी। बीएनएस पार्लियामेंट में लाई गई लेकिन वो पार्लियामेंट से पास ही नहीं हुई। फिर ये दिसंबर के महीने में उसी बीएनएस को अमेंड करके वापस से लाया गया जिसे बीएनएस सेकंड नाम दिया गया। इस कानून में धारा 106 में यह प्रोविजन किया गया। तो समझिए कितनी सारी बातें आ गई। आईपीसी की धारा 304 ए, वो बीएनएस जिसका कि ड्राफ्ट पार्लियामेंट में आया ही नहीं, फिर वो वाला बीएनएस जो पार्लियामेंट में आया लेकिन पारित ही नहीं हुआ, फिर अभी वाला बीएनएस जो पार्लियामेंट से पास हो गया है, नोटिफाई हो गया है लेकिन लागू नहीं हुआ है। अब ये सारे ही कानून पब्लिक डोमेन में हैं। कौन किसको पढ़ रहा है, उससे क्या समझ रहा है, इन बातों से बड़ा कंफ्यूजन क्रिएट हो रहा है। और मेरी जिम्मेदारी ये है कि मैं आप तक सटीक और सही जानकारी पहुंचाऊं। तो मैं सटीक जानकारी यूँ पहुँचा दूँ आपको कि अभी वाला जो बीएनएस 2023 है, जो पार्लियामेंट से दिसंबर के महीने में पास हुआ, जिसे 25 दिसंबर 2023 को नोटिफाई कर दिया गया, इसकी धारा 106 की उपधारा 2 में हिट एंड रन के लिए पनिशमेंट है, वो 10 साल का पनिशमेंट है और इसमें किसी भी प्रकार के जुर्माने के प्रावधान की रकम की बात नहीं है। लिखा है 10 वर्ष तक का कारावास और जुर्माना, जुर्माने की रकम नहीं लिखी हुई है, आप ये जानें। इसका मतलब यह है कि जुर्माना कितने भी रुपए का हो सकता है, ये जज की विवेकाधीन शक्ति यानी डिस्क्रिशनरी पावर पर डिपेंड करेगा। तो मुझे उम्मीद है कि इस आज के लेक्चर से आपको सारी क्लैरिटी मिल गई होगी और आप समझ गए होंगे कि कौन से कानून में क्या बात लिखी हुई है। एक बात और, कल केंद्रीय सरकार ने यह बात कह दी है कि ये कानून फिलहाल लागू नहीं होगा और ट्रक ड्राइवर्स और ट्रांसपोर्टर्स ने हड़ताल खत्म कर दी है और सब चीज़ें वैसे ही सुचारू रूप से चल रही हैं। केंद्रीय सरकार ने इस बात को क्लेरिफाई नहीं किया है कि इसमें अमेंडमेंट आएगा या ये वाला प्रावधान बाद में कभी लागू होगा। मुझे लगता है कि केंद्रीय सरकार को सभी तरह के कंफ्यूजन को दूर करना चाहिए, क्रिस्टल क्लियर कानून लोगों के बीच में लाना चाहिए और इससे पहले कि कोई भी कानून लागू करें, उन्हें मुझे लगता है कि इस बात को पब्लिक डोमेन पे रख देना चाहिए, क्योंकि बार-बार कानून का अमेंडमेंट आने से, एक कानून का लागू नहीं होने से, लेकिन लोगों तक जानकारी पहुँच जाने से कंफ्यूजन ही बढ़ रहा है और सरकार को कानूनों को वापस लेना पड़ रहा है। तो मुझे उम्मीद है कि आज के इस लेक्चर से आपको सभी तरह की क्लैरिटी मिल गई होगी। फिर भी अगर आपके जहन में कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट बॉक्स में आकर ज़रूर हमें बताइए, मैं इसे क्लैरिफाई करने की कोशिश करूँगा एक वीडियो ला करके। मोस्ट इंपॉर्टेंटली, कानून की स्पष्ट समझ बनाने के लिए आपको जुड़े रहना है आपके फेवरेट प्लेटफॉर्म Vidhik Shiksha से।
नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।